हाय एवरीवन तो आज मैं आप लोग को बताने वाली हूँ ये ब्यूटीफुल सा Hair style मैंने लाइव में बनाया था। रात को मैं नौ से ग्यारह बजे के बीच में लाइव आती हूँ, जिसमें मैं amazing hair style and makeup tips बताते रहती हूँ। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके की वीडियो आप लोगों से मिस ना हो। दूसरी साइड इस तरीके का लुक था तो कैसे बनाया था अगर आपको सीखना है तो जाके वो लाइव चेक कर लीजिएगा एंड दूसरे वीडियो में भी बता दूंगी कि कैसे बनाना है ये वाला Hair style. और अभी मैं बताने वाली हूँ बहुत ही खूबसूरत सा बन Hair style जो वेडिंग के लिए, गाउन के लिए, लहंगे के लिए एंड साड़ी के लिए बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगने वाला है। तो हैवी लुक है, wedding party वगैरह में आप बनाना चाहते हो तो ये दोनों Hair style ट्राई कर सकते हो। तो चलिए दूसरा Hair style स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे डमी लिया है और डमी के बालों को मैंने वॉश किया था आज एंड अच्छे से कॉम कर रही हूँ। और इसमें आपको चार से पाँच रबड़ बैंड और एक डोनट बन और चार यू पिंस की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। और इस साइड से आपको यहाँ पे मैं ये लाइव में ही वीडियो बना रही थी तो मैंने उसको स्क्रीन स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन करके इसको लिया था मैंने। तो इस तरीके से दोनों साइड से हेयर को लेना है और अच्छे से कॉम करेंगे। तो अभी फ्रंट से कैसे लेना वो आपने देख लिया, अभी बैक में कैसा आएगा वो मैं डमी को घुमा के दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से बैक से आएगा, अच्छे से कॉम कर लेंगे एंड यहाँ पे रबड़ बैंड लगाएंगे और रबड़ बैंड को थोड़ा नीचे ही रखेंगे क्योंकि पूरा जो Hair style आएगा हमारा साइड साइड से जो लेयर लेके बनाने हैं उसमें रबड़ बैंड दिखाई नहीं देना चाहिए और हल्का फुल्का देख भी दिख भी रहा था उसको मैनेज कर लीजिएगा। फिर इस तरीके से ट्विस्ट कर देंगे एंड थोड़ा थोड़ा इसको खींच लेंगे ताकि बीच से गैपिंग ना दिखे और लुक थोड़ा मैसी सा आए। तो इस तरीके से मैसी लुक के साथ इसको बनाना है Hair style को। अब दूसरी साइड से फिर इस तरीके से हेयर को लिया है एंड अच्छे से कॉम कर लिया है। अच्छे से कॉम नहीं करोगे तो भी चलेगा क्योंकि हमको यहाँ पे मैसी सा लुक देना है। दोनों साइड से लेयर को लिया है एंड फिर से रबड़ बैंड लगाएंगे जस्ट इसी रबड़ बैंड के ऊपर थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए। ओके, तो दूसरा रबड़ बैंड लिया है, उसी रबड़ बैंड के जस्ट एक फिंगर नीचे इस तरीके से लगाया। रबड़ बैंड को बहुत टाइटली नहीं लगाना है। तो इस तरीके से करने के बाद से आपको थोड़ा थोड़ा फिर से खींच देंगे दोनों साइड से और फिर से लेयर लेंगे इस तरीके से ईयर के पास से दोनों साइड से। और काफ़ी प्यारा सा बन बन के रेडी होना है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, एंड तक वॉच कीजिएगा अगर आपको ये Hair style पूरा देखना है एंड सीखना है तो।
तो ये रबड़ बैंड है, उससे थोड़ा सा नीचे मैंने दूसरा रबड़ बैंड लगाया है। इस तरीके से फिंगर को इंसर्ट किया है और इसको खींच लिया है। फिर थोड़ा टाइट करेंगे एंड थोड़ा थोड़ा इसको खींच के इस तरीके से कुछ लुक आ जाएगा। फिर एक लेयर और लेंगे, यानी कि चार रबड़ बैंड की ज़रूरत पड़ी हमको यहाँ पे। सॉरी, पांच रबड़ बैंड की ज़रूरत पड़ेगी। चार तो इस तरीके से और एक लास्ट में लगाना चाहिए, लगाना है। फिर इस तरीके से इसको अंदर की तरफ इंसर्ट कर लिया है। फिर थोड़ा थोड़ा लेयर को खींचा है एंड इसको टाइट कर लेंगे इस तरीके से। सारे लेयर्स को टाइट कर लेंगे और रबड़ बैंड को कोशिश करेंगे कि छिप जाए। तो यहाँ पे सारा रबड़ बैंड छिप गया है। अब सारे हेयर को एक साथ ऐसे ले लेंगे और यहाँ पे एक रबड़ बैंड लगा देंगे। ओके, तो यहाँ पे पतला वाला रबड़ ही लिया था मैंने, आप चाहो तो मोटा वाला भी ले सकते हो। तो डबल बार इसको इस तरीके से लगा देंगे। अब लेंगे हम लोग छोटा वाला डोनट बन। तो इस तरीके से रबड़ बैंड लगा दिया है। अब मैंने यहाँ पे लिया था एक डोनट बन, इसके बाल यहाँ फंस गए थे तो इसमें मैं डोनट बन ढूंढ रही थी और ढूंढते ढूंढते मुझे फाइनली मिल गया और मैंने इसको इस तरीके से लगा दिया रबड़ बैंड के जस्ट ऊपर। और ये कुछ इस तरीके से लुक दिख रहा था। तो इस तरीके से हम Hair style स्टार्ट करेंगे। Hair style के लिए मैंने इस तरीके से ट्विस्टिंग ली है, पतली पतली लेयर्स, और इसको साथ के साथ इस तरीके से घुमाते जाएंगे और यू पिन से सिक्योर करते जाएंगे कुछ इस तरीके से। फिर दूसरी साइड से भी लेंगे और इस तरीके से राउंड राउंड करके डोनट बन के ऊपर लगाते जाएंगे पूरे हेयर को, जिससे कि हमारा डोनट बन अच्छे से हाइड हो जाए। ओके, तो पूरे डोनट बन को ऐसे ही हाइड करेंगे। काफ़ी प्यारा सा बन बनने वाला है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और एंड तक वॉच कीजिएगा फाइनल लुक देखने के लिए। तो इसी तरीके से पतले पतले लेयर्स लेंगे, थोड़ा हल्का हल्का ट्विस्ट करेंगे एंड इस तरीके से घुमाते हुए डोनट बन के ऊपर रखते हुए इस तरीके से डोनट बन को हाइड करेंगे एंड यू पिन से इसको सेट कर देंगे वहीं पे। ओके, तो अभी मैंने थोड़ा पास में ले आई थी ताकि अच्छे से दिखाई दे आपको। अब ऊपर से एक ट्विस्टिंग और लेके जाएंगे और यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे और यू पिन से सिक्योर कर देंगे। दो दो यू पिन लगाइएगा सारे ट्विस्टिंग में। मुझे तो यहाँ पे सिखाना है बट आपको लॉन्ग लास्टिंग चाहिए Hair style, तो आपको दो दो यू पिन लगाना पड़ेगा। अब जस्ट जो हमने बनाया था उसके ऊपर ऊपर इस तरीके से ट्विस्टिंग बनाएंगे और ऊपर यू पिन से सिक्योर करते जाएंगे।
दूसरी साइड से भी एक लेयर लेंगे। इस तरीके से ट्विस्ट कर देंगे। सारे डोनट बन को ऐसे ही हाइड करना है। तो ये देखिए इस तरीके से ऊपर हमने बना दिया। इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लीजिएगा तो और भी खूबसूरत सा लुक आ जाएगा। अब नीचे के जो हेयर बचे हुए हैं उनको इस तरीके से ट्विस्ट करते हुए बन के चारों तरफ लपेट देंगे और यू पिन लगा देंगे। दूसरी साइड से भी सेम इसी तरीके से करेंगे और रोल करके साइड में ही अटैच कर देंगे। अब हमारे पास बचे हैं दो लेयर, उनको हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है एंड इस तरीके से आपस में ट्विस्ट करेंगे। इस तरीके से लेके जाएंगे साइड से और यू पिन से सिक्योर कर देंगे। तो काफ़ी प्यारा सा आपका Hair style बन के यहाँ पे रेडी होने वाला है। अब दूसरी साइड का भी लेयर ले लेंगे। जहाँ पे आपको यू पिन्स की कमी लगे वहाँ पे आप लगा लीजिएगा, क्योंकि जो Hair style है वो अच्छे से बनना चाहिए। दूसरी साइड से ले जाके इसको सिक्योर कर लेंगे और ये ऑलमोस्ट हमारा Hair style जो है वो कंप्लीट होने वाला है। जो फाइनल लुक आया था कुछ इस तरीके से आया था। यू पिन वाली जो छोटी छोटी स्टोन्स आती हैं उससे आप इसको डेकोरेट कर सकते हो, काफ़ी प्यारा लुक आएगा। ब्राइडल्स पे भी बना सकते हो और आप अगर लहंगा वगैरह डाल रहे हो पार्टी में, वेडिंग में, तो आप ये Hair style कंप्लीट बना सकते हो, काफ़ी अच्छा जाएगा, साड़ी पे भी अच्छा लगेगा। तो ये था बन का फाइनल लुक। आपको कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और आपको समझ में आया कि नहीं आया। बहुत ईजी था वैसे तो, समझ में आ गया होगा। आप चाहो तो इस साइड से लेयर निकाल सकते हो, उसको कर्ल्स कर सकते हो और भी ज़्यादा खूबसूरत लुक आएगा। मैंने बस बन के बारे में बताया था, बाकी आप अगर आप वेडिंग में बना रहे हो तो ज़रूर कर्ल्स कीजिएगा और भी ज़्यादा खूबसूरत लुक आएगा। अगर आप हैवी ज्वेलरी डालते हो तो कर्ल्स छोड़ सकते हो, आपकी मर्ज़ी, आपको जैसा अच्छा लगे। छोटा फोरहेड है तो मत कीजिएगा। Thanks for watching, bye bye.